उर्द्वं तथादो नहियाश्यमानं तस्मीन महोधान्मनिराजमानं मुक्तवरजानामधिराजमानं स्रिस्वामि नारायन मानमामी ब्रह्मांड संदो अविभासी कांदे नैकात्म कल्यान निगोड कांदे मनुष्यरो पार्पित दिव्यशांदे स्रिस्वामि नारायन मानमामी स्रिस्वामि नारायन मानमामी मनुष्यरोपं प्रतिमास्वरोपं तथाक्षरेधामनि दिव्यरोपं यस्यास्त्यबिन्नं कमनेयरोपं स्रिस्वामि नारायन मानमामी स्रिस्वामि नारायन मानमामी दिव्याम्बराभोषण भोषितांगं दिव्याद्वितियाकृतिमान्जुलांगं दिव्यत्वसंपादकसंगि संगं स्रिस्वामि नारायन मानमामी मिनारायन मानमामी स्वस्वामि नारायन नाममांत्रं स्वयं दिशांतं भोपारयंत्रं प्रवड प्रतापा स्रितलोक तंत्रम श्रिस्वामिनारा यनमानमामी योगा द्विनाका रितसर्समाधिं सदभाक्त संगा तविनाशिताधिं संप्रापयंतं तमनाध्युपादिं स्रिस्वामिनारा यनमानमामी सर्वावतारा प्रविलापयंतं सर्वावतारी त्वमहोधरंतं स्वरादितिस्वान परिदर्शयंतं स्रिस्वामिनारा यनमानमामी स्रिस्वामिनारा यनमानमामी माईश ब्रह्मा प्षरसंग बेजं येनादि मुक्ताय पितेशु बेजं स्रिस्वामिनारा यनमानमामी स्रिस्वामिनारा यनमानमामी प्रत्यक्षएवा स्मिसदेतिबानं दत्वास्वकेभ्यो निजमूर्तिदानं यावद्रवेंदो प्रगटप्रमानं स्रिस्वामिनारा यनमानमामी स्रिस्वामिनारा यनमानमामी त्वमेव माताच पिता त्वमेव त्वमेव बंदुच सका त्वमेव त्वमेव विध्या द्रविनं त्वमेव त्वामेवसर्वं ममदेवदेवा निजाश्रिताना सकलार्तिहंता सद्धार्मबक्ते रवनम् विधाता दाता सुखाना मनसेवसिताना तनो तु क्रुष्णो खिलमंगलम् ना तनो तु क्रुष्णो खिलमंगलम् ना मुकं करोति वाचालं पांगों लंगयते गिरे यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दम् व्रुषात्मजम् परमानन्दम् व्रुषात्मजम् दिव्यजिवननि जोत जगावो अपकरता थैकार्यो दिपावो मंगलमै सुखनित्य दिनारा जै घन श्याम जै जै कर नारा श्याम जै जै कर नारा श्रोयताम दिवदे वेशव स्वामी नारायन प्रभो त्वद्ये नावधाने ना कथई शेशु भाकथा स्री स्वामी नारायन आय नमो नमा नमो नमा स्री घन श्याम आय नमो नमा नमो नमा स्री अरे कृष्णाय नमो नमा नमो नमा स्री सहजानन्दाय नमो नमा नमो नमा नमो नमा स्री बापा स्री भगवते नमो नमा नमो नमा स्री स्वामी बापा भगवते नमो नमा नमो नमा नमो नमा स्वामी नरायन हरे गईकाले आपड़े कथा मा सामड़ियों स्वामी नरायन भगवान फुल्डोडनो समयो करवा माटे जुनागट पधार्या छे अने त्यां गोकुल्डास ना मातूश्री जमने ससंग नो तो यमने भगवान ना दर्शन मात्रे समाधी थै अखन भगवान नी मूर्ती देखावा लागी टेव पर आपणे अस्टांग योग एना आठ पगतिया भगवान नी मूर्ती नो साक्षातकार करवो होई तो जीवन साईली केवी अपनावी जोईये भगवान ना साक्षातकार सुदी पोचवू होई तो एक पची एक कया कया सोपानो सर करवा पड़े चे एनी आपणे विस्तार्थी वाद करी हवे आगणनी कथा अपणने गुपाल वापा संबलावे चे आपने पदाय मूर्ती मा रहे मूर्ती नू अनुसंदांद राखी ने कथा वार्तानू स्रवान ते करिये श्री गुपाल वापा वाचा मूर्तीर लौकिकी सद्या प्राविषत्त दृदी प्रभो अरिस्तू स्वेष्तत प्रायाद निजावासं समान वित यत्र यत्र दर्षशा सवत तत्र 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 तमैक्षत दिव्यमोर्तीम ही सर्वत्र योगी धेयं परात परहाद गुपाल वापा केछे कि हे निर्गुण मुने आपना उपास्रीष्ट देव सर्वो परी स्वामी दारण भगवान ने उताना गर्णा दर्वा जे उबेला एणे जोया अने भगवान ना दर्षन करवानी साथे जे भगवाननी जे अलवकिक मुर्ती ए एना रदयमा तत्काल प्रवेशी जती हवी योगाद्विना कारित सत्समाधिम आ श्रीहरी भगवाननों असाधारन लक्षन केवामा अवेलो छे अने ज्याज्यायनी नजर पड़े त्यां त्यां जे योगियो भगवाननों साक्षात कार करवा माटे अनेक युगो थी प्रहत्न करे छे एवा भगवानने ते सर्वत्र जोवा लागी ज्याँ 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 जुवे एने भगवान देखाए थामलामा बारीमा बारणामा उरसियामा तेलनी कडाईमा अरे कोग मलवायो हुआ तो यहाँ पड़े ने भगवान देखाए आवी जबर्जस्थिती एडोसीमानी थाई गई परंतु सुथयो अवे आगणनी कथा गुपाड वापा केशे किंतु कुसंग योगेना दूर्बगा सेत्यमन्यता सहजानन्देन कृतस्तंत्र योगोत्व इमाई दुवं विचिंत्यती हरीर्मुर्द्या विश्मृत्य विदधेत्वसव नानो पायांस्तथाप्येव किंचि दूरम्न सभावत शुके छे आटलो बद्वयने लाब मल्यो दरेक भगवानना भक्तनी इच्छा होई छे के मने जिवन मां मारी आवर्दानों अन्तावे एना प्यला छती देहे महरादनी मुर्तिनों साक्षात्गार थाए जिवन प्राण साही वापाए कवे प्रमाने आखी जिन्गी आपने प्रार्थना करिये छिए ते जो मैं मुर्ति तारी देखू रस्बस ते माए ठराए एवर मुने आप जो रोज आपने भगवान पासे मागिये छिए ये भगवान मने मुर्ति अखन तमारी देखाए आवी वर्षो सुधी प्रार्थनाओ करवाच छता जे प्राप्ती भगवान ना भक्तने नथी थती एवी सेजे सेजे प्राप्ती आ गुकुल दासनी माताने थाई परन्तु कुसंग योगे न जात्वी न क्यारे भात न पड़े मुलमाज बदी वस्तु खराब होए औने उपर थी आपड़े सारी सारी वस्तुनु स्थापन करिये तो परिणाम सारू आवतु न थी अमें कुठारी स्वामी ने पुसिजो जो गर्मा मसाला अड़दर बदू बर्यू होए दारों के अड़दनों डबो खला स्थवायो होए आपने नवी अड़दर लाया तो शू करवानू नवी अड़दर अंदन नाखी देवानी ना तेला पेली जे जुनी वप्राती होए एक खतम धवा देवानी पची डबो साप करवानों अने पची नवी अड़दर भरवानी मर्चा मा दानाजीरा मा बदे आनियम नहीं तो शूद आए तेली जुनी अड़दर मा पदे एड़ो पड़ी गई हो हड़ी गई हो है अने उपर तमे पाजी हारी नाखो एले परिणाम शूँ आवे तेली नीचे बगड़ेली होए ये उपरनी सारी अड़दर ने बगाड़े मूडज हड़ेलू होए उपर थी आपने गमे तितला थ खाबड धोबा करिये कामना आवे आब आईने बलडमा कुसंग हतो कुसंग योगे करिने आवी स्थिती थया पछी ए दुरुभागी नी डोसी पोते एम मानवा लागी विचारवा लागी बोलवा लागी क्या सहजानन स्वामिये मारी उपर काईक मंत्र प्रयोक कर्यों छे अनि ज्यारे ने त्यारे गुकुलदास ने बुलवा लागी अलिया गुकुलदास आ तारो सहजानन मने वडग्यों ज्यां जो हो तिया एद देखाई से के तारो सहजानन मने वडग्यों ते बला गुकुलदास के से के डोसी तने थाई छेशू के ज्यां जो हो तिया तारो तो सहजानन देखाई छे के घुकुल्दास ततकाल महराज पासे गया, महराज ने भर्यात करवा मढ़े महराज सु तमे पणाम करो छो कि है सस्तंगी युँँ छो दिखाऊ छो एने महराज एक काम करो ए राणने जेवा देखाऊ छो एवा मने देखाऊ ने के अमें धियान करिए चीए, दर्शन करिए चीए, आरती माइये चीए, कथा माइये चीएं तो अमन देखादा नदी अन्य हैं ने कम देखावा आनना दर्शन थवाने कारणे रदयमा अत्यन मुझ्वन थवा लागी मुझ्वन धई एटले कोईपन जातनी सला लेवी हुआ फ्रेंड सरकल होद्वानुने बए आजु बाजुनिवधी दोशी होती लागता वलकता तेने क्यवा लागी क्ला सालू बेदाडा थी आम मजा न सरकल माधी लागता वलकता माधी एक मानसे ने इने सलाह पी जबर्जस सलाह पी शुक है छे प्रभुतम लसुनम भुंक्षव नाशा चुरणम च गुरुहान शुकर डोशी तो एक काम का रत्यारे हाल गेर जा अने पांत-दस लसंड जाप्टी जाके नावा दो बजार मध पांत-दस लसंड जाप्टी जाके भले पची पाशड गमिते थाई के तारे उपाय करवोचे ने अने बिजू एक काम कर तुँ छिकणी सुंगे जे आ के तो आखोदालो चालू जो है अमारे के नाकमे गश्वानीन दाते लगावानी के बे टाइप नी ट्रीटमेंट चाल करी देखे चिकणी सुंगो खालो अने लशण खाओ के अने पची जो आ तारो स्वामि नारायन थे ने यहने डुंगडी लशण झिकणी ठाध्या धी शिकणी 請.: ऑने स्वामि नारायन हुआत होए तु आ मूदी ना कुली वे त्या स्वामि नारायन थे ने थेम्पावया कुलित स स्वामी दारायन दुरम गमिश्यती आतारो स्वामी दारायन डुंगडी लसन अने चिकणी नी सुगंद आवता क्या पलायन धाई जशे तने पन खबर नहीं पड़े इती उक्ता सा तथैव अकृत आबदु धैव एले डोशी एनी सलानू पालन कर्यों गुपाळ व पाके छे कि हे मुने ततवसा हरे मूर्ती अद्रुस्टा बभूव भगुवान जेने अखन देखाता हाता ए देखाता बंधे गया हरी निरंतरं पुन्यस्थले एव वसती श्री हरी नो क्या वास छे जिया भगुवान नी आग्निया पड़ाती होय त्या भगुवान नो व ए डोसी ने आवी स्थिती धहियती ए स्थिती नो पाण नास थयो जिवन नी अंदर आहार सुद्धी नू केटलू महत्व छे आपना स्वामिनेण संप्रदाय नी हज्जारों विशेश्ता आओ मानी एक विशेश्ता कोई पन बार्ना व्यक्ति ने पुछो जे व्यक्ति स्वामिन मंदीनों पगतिव चलेव नथे जेने स्वामिन भगुवान विशे जेने कोई जातनों परिचाय नथे संतों ने मलेव नथे थुड़ा केना फ्रेंड सरकल आजू बाजू मा होए औने एवी व्यक्ति ने तमें रस्तामा पकड़ी ने पुछो के बै तमें स्वामिन संप्रदाय विशे शू जानों शो आटलू कुष्वामा आवे त्यारे एना मुखमा थी सवथी प्यल्लू वाक्या निकड़ छे एने भगवान दर्शन नथी कर्याओं मंदीरमन धी आयो पन विश्वना दरेक व्यक्ति ने एटली तो खबर छे क्या स्वामिने वाड़ा कोई दिवसे डुंगली लसन खाय न बारवारा ने मगजम एवी ग्रंथी अजी खरी के स्वामिन संप्रदाय वाड़ा डुंगली लसन न खाय स्वामिन संप्रदाय वाड़ा चा को भी पिवे नहीं स्वामिन संप्रदाय वाड़ा होय एने क्यारे व्यसन ना होय स्वामिन संप्रदाय वाड़ा होय ए नाया द अने पुजाकर्यावी ना खाय ने, विश्वना कोई पन व्यक्ति ने स्वनेन संप्रदाय विशे पांच मिनिट माईक उपर बोलवानू केवामा आवे, तो आटलू तो अवश्य बोले, जाने व्यक्ति, आपना स्वनेन संप्रदाय नी जगतमा जी आटली सारी छाप छे, ए छापनू मुख्य कारण चे आहार शुद्धी, जीवनमा आहार शुद्धी नू गणू महत्व केवामा आवेलू छे, आपनू आ शरीर अन्न द्वारा बनेलू छे, अनाजने भगवाननू साक्षाद स्वरुप केवामा आवेलू छे, वेद मंत्रों मा आवे छे, अन्न परब्रह्म अन्न छे ए परब्रह्म परमात्मानु एक शरूप छे आपनु जे आ शरीर छे ए शरीर ने अन्न मैं ब्रह्म केवामा आवेलू छे अन्न द्वारा बनेलू अने भगवाननी प्राप्तिमा कारण भूत एउजे आपनु आ शरीर अन्न द्वारा बनेलू छे अन्न द्वारा पोशाई छे अन्न द्वारा प्राप्त थती शक्ति माधी आपने शक्ति नोप्यो भगवानने भजवा माटे करिये एटले जिवात्माने भगवाननी प्राप्ति थाए छे भगवाननी प्राप्ति नी अंदर मुख्य जो कारण भुत वस्तु होए तो एने क्यावामा आवेलू छे अन्न, अन्न परब्रह्म, अन्न मैं ब्रह्म, अनाजने भगवान नी प्राप्ती मां मुख्य साधन गणवां मां आवेलू छे। आहार, विश्वनी अंदर दुनिया नी दरेक वस्तु ए भख्षण करवा लायक छे। साधी प्यालो बेजिक सिक्दांद। दुनिया नी दरेक वस्तु ए बिजा कोईक नी भख्षय छे। एक वस्तु हम्मेशा बिजा द्वारा खवाये छे। सु खावू जुए, सु न खावू जुए। एनो विवेक आपणने सत्षास्त्रोय अने सत्पूरुशोय शिखवाडयो छे। जगत नी अंदर तमाम वस्तु होजे भख्षण करवा लायक छे। एमाधी जिवात्माओ माटे बेप्रकारना आहार नक्की करवा मावया छे। 84 लाग जातना जिवोनी वाद थाए छे। मासाहार अने साकाहार। साकाहार ने आपणे कईये छे वेजिटेरियन, मासाहार ने कईये छे नन-वेजिटेरियन। बेप्रकारना आहार छे। 84 लाग जातना जे प्राणियों छे। एमा चार प्रकार ना प्राणियों केवा मावेला छे 84 लागजात ना जे जीवो छे ने एमा कुल चार प्रकार छे उदे भीज तमाम प्रकार नी वनस्पती जमिनने तोडिने उगे जन्मना अधारे 4 प्रकार ना जीवो छे बै उदभीज, वनस्पती, त्यार पची जरायूज, माताना शरीर मां अमुक समय विकास थया पची एना बच्चानों जन्म थाए, जेमके मानव नौ महीना पेट मरे पची बार आवे, गाय चे, भेंश चे, वाग चे, चित्ता, दिपडा प्राणियों, सस्तन प्राणियों जेन क्यवा मावे चे, साइंस नी अदर, म्यमल, स्तन्दारी प्राणियों बदाए, त्रिजो प्रकार क्यवा मावे लोचे, अंड, ज, इंडा माथी उत्पन धनारा, अने आ त्रण सिवाय, वनस्पती, माताना शरीर मां विकास थया ने जनमता, अने इंडा माथी जनमता, आ त स्वेदज मां गणवा मां आवे छे, स्वेदज मां पची बधु आई गियो, माथा मां लेए लिख, जू, आ चोमासा नी जिवात केरिते जन्मीबे, बाकी नुँ एक्स्ट्रा बधु छे न पई वाइड बोल नो बोल बधु ये अब दु स्वेदज मां जाई बे, उद भी जरायूज, स्वेदज, अंडज, चार प्रकार ना प्राणियों मां उद भीद्नों तो कोई सवाल न थी, वनस्पती, जमीन मां थी द्रव्य चुसे छे, अंडज छे बधा मासा हारी छे, स्वेदज छे पन बधा मासा हारी छे, परन्तु या जरायूज कोटी ना जे प्रा आका आहारी है, बे जातना प्राणियों छे, तमाव नी अंदर मानव सरीर छे ने ये विशेस छे, 84 लाग जातना प्राणियों मां मानव ने विशेस केम गणवा मां आवे छे, काएके नी शरीर चना जाखी स्पेश्यल छे, तमें जु ओबे, वनस्पती नी अंदर आहारनी गती निचेथी उपर तरफ थाए छे, वनस्पती जमीन माधी पाणी चुशे छे, एने जोईता बदा पुशक द्रव्य छे, मिनरल ने आते निट्रीशन बदू यानू जमीन माधी थाए छे, अने उपर चड़े छे, तमाव प्रकानी वनस् व्रुक्षव, वेली, लता, जे को ते, वनस्पतीयों माँ आहारनी गती निचेथी उपर छे, पशुओ माँ, पंखियों माँ, तमाम माँ आहारनी गती लेवल माँ छे, जे लेवल माँ खादू होए, एड लेवल माँ यानो मलत्याक थाए, आ पची बे इंच नी के चार 5 इंच नी बुल लेवी देवी हो, पची गणा पची फुट पत्री दी माँ पे, के बेशनू मोडू छे, पांच फुट ने 6 इंच उन्चू छे, आने पाशडेनू मर्दवार छे, पांच फुट नी बुल छे, के 6 इंच नी मघजमारी नहीं करवानी, पन सामाने आहारनी गती जुओ, गाय नी अंदर, पंखियो नी अंदर जुओ, छुओ है छे, लेवल नी अंदर होय छे, मात्र 84 लाग जातना जीवो मां एक मानवेव प्राणी छे, के जेमां आहारनी गती उपर थी निचे तरफ छे, छे कोई बीजू प्राणी तमारा ध्यान मां बई, जिरा जिराप नहीं हो, जिराप नी डोक लाँबी होय पंपची पाचर तो लेवल मा एक जाये छे, डोक लाँबी छे जोरी सिस्टम जुदी छे पंड अल्टीमेटली बदी लेवल मा छे बदी ये, मोड़ू थोड़ू कोईनों होचु होय बुल चुक लेवी देवी, बिल मा ल जिराप नी गती उपर धी निचे तरब छे, मानव आरी ते एनी सारेरीक रचनानी द्रस्टिये पाण विशिष्ट प्राणी छे बई, जरायूज प्राणियों मासाहारी अने साकाहारी, हवे मान से साकाहारी रेवू जुईए के मासाहारी रेवू जुईए, एना मत्मतां जुईए, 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 के मानवना शरीर्णी रचना मासाहार माटे बिल्कुल योग्य न थी। मानव छे ये शाकाहारी प्राणी छे। कई रिते साइन्से येना दस्ती बार मुद्धा समझाव्या छे। सवथी प्यलों मुद्धों केवा मावेव छे के मासाहारी प्राणीयों अने शाकाहारी प्राणीयों येनी शरीर रचना मां सवथी प्यलों तभावत केवा मां आवेव छे के मासाहारी प्राणीनों ज्यारे जन्मताय प्यारे येना बच्चानी आखो बे दिवस, त्रण दिवस, अठवाडियू, पंदर दिवस सुधी बंदर्यती होई छे पच्छी खुले शाकाहारी प्राणियों होई एना बच्चानी आखो जनमतानी साथे खुली जती होई छे लोक्मा कैसे ने, बीलाडी, अवे आधा है क्यों बदाने बैई बीलाडी साथ घर बटले त्यारे एना बच्चानी आखो आवे साथ गर एक गेर अर दो दालो बेचार कल लाग बेचार कल लाग रे साथ गर बटले त्यारे बेध दिवसे एक त्रण दिवसे बिलाड़ी ना बच्चानी आखो खुले तमेजो वाग चिता दिपडा सीन बदाने बच्चानी आखो जनम तानी साधे बंद होय कोईनी बे दिवसे, कोईनी चार दिवसे, कोईनी अठवाडिये खुले बई मासाहारी प्राणियोंना बच्चानी आखो जनम पची अमुक दिवसों पची खुले छे शाकाहारी प्राणियोंनी बच्चानी आखो जनम तानी साथे खुले जाए छे गाय तरतत खुली जाये छे ने भी भ्यंशनू पाडू गायनू वाचरडू के गोडानू वचेरू उटियानू बोतुलू हाथीनू बदनियू जुवत में बदू गणो तरत खुली जाये छे अल्या बई मानव माशू छे मानवना बालकनी आखपाण जनम तानी साथे खुली जाये छे पची बले अडार वीकल्लाको उंगेनों मादो नहीं पण खुली तो जाये छे माटे मानवनों समावेश करवा मावयो छे शाकाहारी प्राणी माँ मानव मासाहारी प्राणी नथी यहनू सवथी प्यल्लू कारण आकेवा मावयो छे बिजुकारण केवा मावयो छे मासाहारी प्राणी नथी आखो रातना अंधारा माँ चमकती हुआ छे तो जो बिलाडी नी आखो रातरे जोई छे न बै जीरो वटना गोडा फिट करे आखो ने एवी चमके बै आ डिस्कवरी मा निश्नल जोग्रोफिक मा तमे यूट्यू प्ला सिहनी आखो मुट्टा प्ला लेंप लगाया हुआ ने एवी चमकती हुआ वागनी आखो चिक्तानी आखो कानके प्राणियोंने शिकार रातरे करवानो हुआ रातरे ने विजन वदारे जुए बगवाने ने एरितनु आपियो छे जैरे गायनी आखो जुओ भेसनी गुडा नी आखो जुओ आथी नी आखो जुओ रातरे ने चमके क्यां शाकाहारी छे मानस नी आखो अंधरामा चमकती नथी माटे मानस से बलो बदा कौन से बए शाकाहारी छे आ विजुकारण के वाम आवेलू छे मासाहारी प्राणियोंना जड़बा एनी मुवमेंट उपर निचेत थाए जो जो तमे शीन, वाग, चिता, दिपडा, बिलाडी, कुत्रा एना जड़बा नी मुवमेंट उपर निचेत थाए ज्यारे शाकाहारी प्राणियोंना जड़बा नी मुवमेंट उपर निचेत थाए पन निचेनू जड़बू छेने ए डाबे अने जम्णे बन्ने बाजु गती करी शके चारे दिशामा गती करी शके जुओ बलतने वागोडता जोयो शेन बे नीचे मडू के उफिरवे छे गोडो जुओ गाई जुओ भेंस जुओ दरेकना जड़बा उपर नीचे पन धाए छे आने डाबे जम्णे पन मुवमेंट करे छे मासाहारी प्राणियों ना जड़बा मात्र उपर नीचे शीने खाता जोयो शेन बे यहनु मडू आम आम नहीं थाए जोजो आम आम चाय करे एककट डिरेक्शन मा उपर नीचे उपर नीचे जिब्थी आगु पाचु जे करुए करे पन जड़बु आगु पाचु थाए मानशनो जड़बु चारे दिशां मा गती करी शके छे कोई चे ओवे या सभामा मात्र उचे नीचे थता होए आजवाज़ू न थता होए कोई न थी बे माटे मानश संवेश करवा मा आव्यो चे साकाहारी प्राणि नanking अंदर मानश मांशाहारी प्राणि न थी Uhr e आगल कारण केवाम आयू छे जे बदाय शाकाहरी प्राणियों अने मासाहरी प्राणियों एनी शरीर्नी रचना मां पायागत भेद सी वाग कुत्रों बदा प्राणियों जोया आशे एमने आगल चीर्वाना जे दांत एनी साइज बव मोटी हुआए छे सी मोडू खोले बिजादात न देखाई ज बले न देखाई परना चार चीर्वाना दांत उपर निचे डाबे जमने साइज एनी मोटी हुआए छे केम यहनों खोराक ए रितनों छे गणिवार लई जवू पड़े हाथी दो काम धाय ने सी हिना जड़वामा एटली ताकात हुआ है के सी नानू पाडू पकड़े ने औने पची 15-20 फुटनी दिवाल कुदवानी हुआ ने पाड़ाने उचकी मोडे थी औने सी 15-20 फुटनी दिवाल कुदिन जतोरे भई आटली एना जड़वामा भहेंकर ताकात हुआ चे तमें जुओ चीरवाना दात हुआ छे शाकाहारी प्राणियों मा चीरवाना दात होता नथी गायमा एवा दात जोया भई गायमा घोडामा भेंशमा क्यां पड़ नहीं जुओ आथीमा पड उбता न थी होय चे पुआइे पन साइज एकदम हानी और बदाना भेगा ह विषेष साइज एना आप्पाम आवती न थी साकाहारी से मानसना दातनी रचना पन केवी से एना चारज़ के चीरवाना दात चे एनी साइज बदाना भेगी कमन भ लन साइज चे एनी कोई स्पेशल साइद न थी माटे मानस नो समावेश करवा मावयो चे शाकाहारी प्राणी नी अंदर भई त्यार पसी आगण कारण के अवा मावयो चे भई जे आ शाकाहारी ने माशाहारी प्राणीयों एना शरीर नी रचनानों पायागत भेद एना जे पाणी पिवाना प्रकारो माशाहारी प्राणी जे आरे पाणी पिवे त्यारे जीबे थी लब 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 चाटी ने पाणी पिवे छे सिह, वाग, चित्ता, दिपडा, बिलाडी, कुत्रा, कैरी ते पाणी पीवे छे, जिप्थी चाटीने पाणी पीवे छे जारे शाकाहारी प्राणियों, का तो सडंग, अथवा गुटडे-गुटडे, मोडा मा आखो गुटडो बरी पीवे, वडी पाचू बीजीवार, ते जीवार, कोई दालो तम्हें गाय ने जिप्थी चाटीने पाणी पीदा जोई, लब-लब-लब केलू कुत्रू जेम चाट बदा जुओ, गुटडे-गुटडे पाणी पीना राचे, अल्यावई आपने शू करिये छिए, पाणी पीवानी सिस्टम काई छे, जीव्थी चाटीने कुत्रानी जम पाणी पीये छिए, कि गुटडे-गुटडे अथवा तो कोई ओहा है, आखो लोटो हडंग पी आगी होए, सिद्धो गट-गटा ही जाए, माटे मानस नी जे केटेगरी छे, एनो समावेश करवाम आवेलो छे, साकाहारी प्राणी नी अंदर, जो बई, आगल जे थुड़ू एनाटोमी ने फिजियोलोजी बणया होए, एम्बी बी अस्वाडाने ख्याला ही जाशे, मा आकाहारी प्राणियों ने मासाहारी प्राणियों नी रचनामा आगणनो भेद क्यावाम आवेलो छे, आपणी जीवमा जे लाड उत्पन धाई छे ने, ये लाड बेजिक होए छे, केमिस्ट्री बणया छे ने खबर छे, एसीड, बेज अने क्षार, यमां आपणी जे ला ठीट्पेर छे वे, सी, वाग, चित्ता, दिपडा, बधानी लाड के वी होए, एसीडिक होए, अने शाकाहारी प्राणियों होए, ये लाड बेजिक होए, संसोधन्मा साबिक थायों चे, के मानवनी लाड पाण बेजिक छे, एसीडिक न थे, माटे मानवनों समावेश वाम आवयो छे, शाकाहरी प्राणी नी अंदर. त्यार पसी आगल नो भेद क्या वाम आवयो छे. साकाहरी प्राणीयो मा किड्नी नी साइज नानी होय छे. अपनु आवलू मुट्टू शरीर, पात फुटनू, छ पुटनू, कोईनू हाडा छ फुटनू. किड्नी केवडी होय हाव ना नी होय, सरीर ना प्रमाण मा, ज्यारे मासाहरी प्राणियों ना सरीर नी किड्नी आपला करता त्रण गणी, चार गणी, पांच गणी, छ गणी होय चे, केम ने सरीर नी आखी प्रोसेस, आखी एरितनी होय चे, मोटी किड्नी नी जरूर पड़े मासाहरी प्राणियोंनी किड्नी साइज मां मोटी हो आई छे सरी ना प्रमाण मां रेशियो तमें गणों साइट टू साइज सरी नी साइज अने किड्नी नी साइज नो रेशियो साकाहरी प्राणियोंनी सरीर अने किड्नी नी साइज ना रेशियो करता जो यहले रेशियो वदारे होए छे. गुञत्तर जिने गुजराती माहें आवे छे? отд प्राणियों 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 प् जे नानू आतरडू आपने कईये छी है, ए नाना आतरडानी साइज घणी लांबी होई छे, 20-25 फुट लांबू आतरडू होई छे, शाकाहारी प्राणियों नी पाचंक्रिया घणी लांबी होई छे, आपने खोराक लहिये ने, एने पुरे पुरो पची औने शरीर माथी बाहर निकरता अडार्थी 24 फुट लांबू समय थाए, अडार्थी 24 फुट लांबू जिनी जेवी शरीर ने स्थिती, जारे मासाहारी प्राणियों नी अंदर ए समय गाळो बेथी 6 कल्लाक नोज होई छे, तरतत पची जाए, कानके आतलू टुकू होई, नानू आतलू छे, हाव टुकू छे, एटले नो पाचन मार्ग छेने, ये साव टुको होई छे, शाकाहारी प्राणियों मा पाचन मार्ग अत्यंत लांबो होई छे, માનવનો પાચય૮ારક પાણ અત્યન્ત લાંબો છે માટે માનવનો સમાવે શ્કરવામ આવ્યો છે आंडल्से साकाहारी प्राणियो कि असनर में अवे छे के मतंद आँग तो, को के यह अससली प्राणियों पॉर साल्सक्यों के良 चुल्सेकिना, को कि जालिकरे अँसली शिद्धु आम चिरी नाखे बे। विश्वमा सौथी जड़पी प्राणी चित्तो कहवाए पन एक किलोमीटर के सवा किलोमीटर दोड़या पची बरोबर हाफी जतो होए छे। सिही पन अमुक किलोमीटर पची हाफी जाए। मासाहरी प्राणियों मां शक्ती जबर्जस्त होए। पन लामा समय सुधी श्रम करवानी यम नाम शक्ती होती नथी। चितो जारे एक सवा किलोमीटर दोड़या पची पची हाफे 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 बे अड़ी कल्लाक्स पची एना सरी नी स्थिती ठेकाने आवे। अने पची एक खावा बिगो थाए। चितो जारे एक सोने पांट डिगरी तापमान थे हाफे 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 तो है ने तमे जोड़े जिन भे जापट मारी आओ ने तो ये तमने कशू ना करे ने बानत ना होए। हुँ कोण छू, क्या छू, शू करू छू, कशी खबर ना होए। जारे गोड़ो जुओ भे। गाय जुओ, बढ़द जुओ, आब दा प्राणियों कल्ला को सुदी परिश्रम करी शके छू, बढ़द आखोदी वसे खेती करी शके छे, गोड़ो छे ए भारवहन करी शके छे, सवारी पन कल्ला को सुदी गोड़ाव पर ठाई शके छे, गदेडों पन अने किलो मेटर कल्ला कल्ला कु भूरे हूँ पड़े, भै थाकी गया, कल्ला कु बारो, वड़ी पाचा किलो मीटर, कल्ला कु बारो, तो अहीं थी अम्दाद क्या रे पोचाई भी, मासा हरी प्राणियों मां लांबो समय सुधी एक दारो परिश्रम करवानी शक्ती न थी, जारे सारेरिक, स्वरी, साकाहरी प्राणियों चे, यमां लांबो समय सुधी काम करवानी शक्ती छे, बोलो मानस नो समावे श्यमा करवा माए भी, आठाट कल्लाक, दस-दस कल्लाक, बदा नोकरियों करो छो, स्रम करिये ची आपड़े बदाए, आपड़ी रचना साकाहरी प्राणियों जारे थाके, त्यारे थाक उतारवा माटे शू करे छे, जीब बार काड़ी औने गर्मीन निकाल करे च्या, जो हायँ चे ने बई, जीब बार काड़े, कुत्रों जीब बार काड़े बहु थाकी जाए बड़े घर्मीन निकाल करोपडे, शाकाहरी प्राणियों छे थाके त्यारे जीब बार काड़ता न थि उतारे गोड़i, यूंड़ी अपड़े पन, को जल जी पर्शेवो थतो नथे, थाके ने त्यारे गर्मीनो निकाल जे आपने प्यला वाद करिये प्रमाणे, जीब द्वारा करे चे, जारे शाकाहरी प्राणी थाकी जाये, त्यारे एना सरीर्मा रहेली गर्मीनो निकाल पर्शेवा द्वारा थाये चे, बोलो आपनों समावे शेम रमलाल साकाहरी प्राणीवा, जोवग क्यें। आना सिवह पण उभिजा घणा बदा कारणों छे आ बद्दा कारणों ने आदारे धर्मशास्त्रों इनिपन, बदर्मशास्त्रों तो बर्शों उ libro दीकें छे पान आजना सायन्स से साबीत करियुछे कि मानस नी जे शारीकरी रचना छे ए मासाहार माटे बिलकुल यज्य नधी मानस ना सरी नी रचना जे भगवान द्वारा करवा मावी छे ए शारीक रचना साकाहारी प्राणी मुझब नीज छे बद्धी requirement जे बदी छे, एसे शरी जे बदी फिट करवा मावी छे, ये बद्धी साकाहरी प्राणी येने बरोबर बंद बेसे छे, मासाहरी प्राणी ने बंद बेसे एवी एक एसे शरी एवी एक पने application मानसना शरीर्मन थे माटे आपणे नेने करिये बए, शरुआत माजे चर्चा थाई, साकाहार अने मासाहार, ये माधी आपणे मासाहार ने अवे काडी मुकिये बए, बरोबर, अवे खावा जे उसु रएवी शाकारों, आ दिमे दिमे बदी फाईलों डिलिट थाए छे, जो जो आपणे फोल्ड डिलिट, हवे आपणे साकाहार उपर क्लिक करो, क्लिक करो अने अने अन्दर वड़ी पाछा भीजा बदा फोल्डर हो छे, आपणे इने डिलिट करता जिये, छेले शू वदे चे आपणे जो ये, साम्याण बगवाने जे पांच वर्त्मान की धा, येमा बिजू वर्त्मा कान माटी, माटी अर्थाद मास, मास ने माटी केम क्यावा मावे छे, कान के मास खाए, येनो क्यारे पण मोक्स थतो नथी, मास खाए ने, येनो जिवात्मा अम्मेशा माटी मा बढ़े, मूर्ती मा बढ़े नई, माटी मा जरे, जन्मा मरेना फिर आप जिवात्मा काय माट आमारे वे, मास क्यारे पोतानी इच्छाधी न खाओ, सतानन स्वामी अर्थ दिपिकानी अंदर के छे, पोतानी इच्छाधी क्यारे न खाओ, अले आखी दुनिया खाएचे, लाइने आपड़ी एक वार खईतो जुए, टेस्ट के वो छे, पछी नहीं खईे, एक वार खई लेए, जिगनाशा पूर्वक पन क्यारे न खाओ, कोईना केवाधी पन न खाओ, आपनों मित्र होए, सगावाला होए, कुटुमभी होए, आपने नोकरी दंदो करता होए, ता आजू-बाजू आपना सह कर्मचारियों स्टाप होए, एना केवाधी पन क्यारे मास न खाओ अर एक गुरु पोताना आग्ना करे तो गुरुनी आग्ना थी पाण क्या रे मास न खाऊ। पच्छी जिग्या हम नहीं कि आग्ना गुरुनाम अविचारणिया गुरु के हम करू पड़े गुरु के यहम न करिये तो आपनों मोक्स न थाए यह बदी वासाची पड़ेमा धर्मन यहमनी आग्ना ओचे यह बदी बाकाच छेवे गुरुना क्यवाधी पाण क्यारे मास न खावू, क्याारे पंड जीबनी लाल च थी, स्वाद इंद्रियनी नी लाल च थी क्यारे पण मास न खावू भगवान नी प्रसाधी छे ने गणायम के बले तुँ खातो न थी, पन अमारा कुडदेवताने मास धराव मायूों चे। मास्नि प्रासाधी दो खां क्या? प्रासाधी मिशुमदो छेके. प्रासाधी भुद एव उ मास यह पण अनि एना धी विशेश भगवाने शिक्षा पत्री मा कयु critical जे देवताने मास्नू नई विश दरो própicking प्रावा म क्या आवत्य नई ऑवत Ja You पन नहीं जम्वानी, जे देवताने मास नो अने दारू नो भोग चड़ावातो हुआ तो एने दरावामा आवेलू केळू सफर जान के दाडबात रोटली शाक नो थाड़ पन खवाय नहीं, केम तामसी देवताचे, नोनवेज तो ना खवाय प्रसादीनू, पन जे देवता आने नोनवेज धरावामा आवतो हुआ एने धरावामा आवेलू, वेजेटिरियन वस्तु हुआ ने ए पन नखवायू, त्यां सुधी माहराजी निशेत करेलो चे भीू, आब दू लिलिट थाईग्यू, बापा श्रिये टिकानी अंदर आपने समझायू छे, के साकाहार आनि अंदर अमुक वस्तु हो चे ने एने पन मास तुल्ले केवाम आवेली चे, कई-कई वस्तु हो, डिलिट मारता जजो गई, प्रत्यक्ष मास प्यलू लख्यू चे, जे आपने समझीये चिये ते, सोध्या विनानू अन्न, बजार मदी गउन लाया, बाजरी लाया, चेक ना करी, कांकरी हो, आ हो, ते हो, साब करया विनानू, द्रस्टी आगड़ थी, पसार थाया विनानू अनाज, यमा थी राद्वाम आवेली वस्तु, ये पन मास तुल्ले चे, बार्ती आपणे अनाज लाये, येने आपणी आपणी द्रस्टी थी, येने चेक करू वन्न प्यार पसी डूंगली लसान अने हींग वस्तु एजीटियरियन होय, पण अंदर डूंगली नाखेली होय, लसान नाखी होय, हींग नाखी होय, तो एवी कोई पण वस्तु आपने खईये त्यारे समयन भगवानी चौपड इमा शू लखाय और आ तारीके अटला वाग आटला वजननु मास खादू, लसन वाली, डुंगडी वाली अने हिंग वाली वस्तू खाईये, इतले बले आपने मानिये कि आ वेजिटेरियन अच्छे, पर भगवानी द्रस्टी ये नन वेजिटेरियन चे, गाल्या वीनानू घी, तेल अने पाणी, जिना के बजार मधी ब बदी फिल्टर जावे छे, ठोकवाज माड़ो, नई, इव मास तुल्ले छे, बले बजार मां नीरी ते बदू फिल्टर करता होए, पण आपने आपना घेर लावी, औने घी, औने तेल, अवस्य गालवू जूए, नई तो फिल्टर बले करेलू होए, पण घेर गालेलू तो एमा बनावेमा आवेला बजिया गोटा के साकनो वगार आ बदू पाण नोनवेज के वाई भी आज समझीले जो यह आपड़े वेजिटेर न दिगा था यह आपड़े मास मच्छित खई ची पछी बलें मानें में गिलोडानू साख खादू में में मेधिना गोटा खादा नो मेधिना गोटा न थी मास ना गोटा चे शेना गोटा चे बए मास ना गोटा चे बए गाल्या वीनानू पाणी अवे गालवा माटे प्लास्टीक नीने मेटलनी गणी न चाले बए ओं गणाना गर्मा मेटलनी गणी होय तारवारी न चाले प्लास्टीक नी गणी न चा कपड़ू अने science से साबीत करूछे यहां ब्यक्टेरिया पन कदा दुद मा पाणी मा घी मा के तेल मा ब्यक्टेरिया आओ ने तो ब्यक्टेरिया पन कोटन मा थी निचे पसार थाई सकता न थे आजना science साबीत करूछे गणिशे नी जुए भई सो टका कोटन पस या पॉलिस्टर ने बदू ने हों सो टका कोटन नू कपड़ू होए एना द्वारा गाडवामा आवेलो घी पाणी तेल दूद विगेरे अने नगाडवामा आवे तो यह बदी वस्तु ओक्यवी चे आपने बदा मासाहारी चिये जो नगाड़ता होई ये तो उम्बरा ना फळ अमुक वस्तु ओवी आवती होए अमुक उद बदेर फढ़ होई खोला ने खरी जीवातज होई अमुक तो वस्तु आवी आवत होई पहला आपणे बदा एवाता ख़र छे वीवर पेला, हो बोर लो तो हो यह बोर हडेला होए भी, होई बोर हारुद ना होए भी अनि अवे तो गेरंटी आपे छे ए खड़ेलू बोर तमे आपो पाशू तो बिजी आखी पली तार्नी आखी जे कोथरी आवे छे आखी फ्रीम आपे छे त्यारे जोबे यह पणकी कच्छे उंबराना फळ कठोड़नू उंधियू जो आमा गणारी भगतो प्रश्ण पूस्ता होए छे कठोड़नू उंधियू एटले शू खवायक नखवाय तो बापाई ना पाड़ी जे नू काण से काण के उंधियू सब्द क्यम बन्यों समझीलों प्यला माटला मा साग बरी औ समिनमा डाटवानू और उपरताप करवानू और पच्छी जे साक तैयार थाए ने यहनू नाम केवाय उंधियू और पेला जे उंधियू बनावामा आवतू यहमा कठोड़ फोलवामाना तू आवतू वटाना नी सिंगो पापड़ी ने बदूये ओम स्वाहा अरियोम आथना बेगी बफ़ई जाए आउ फोल्याव अगरनी सिंगो नू उंधियू आपड़ा थी नखवाय आपड़ा स्वाम्लेण संप्रदावामा जे संतो द्वारा उंधियू बनावामा आवे छे मंदिरों मा यहमा दरेक सिंगो फोलवामा आवे छे यह उंधियू खवाय इन मेंदियू आखोई यह आपड़ा दियू ऋंधियू आपड़ा अपला दी नखअवाई मांसा हर वाई कांगे उंधू पाड़िँँ एटला उंधियू अअपला नाम इ अब दो कारण उचे बदे, रमुदनी वाद छे थोड़ी, आ बदी वस्तु ओर सेमा गणवामा आवेली चे बई, मासा हार नी इंदर गणवामा आवेली चे, आटली वस्तु नो त्या करे, त्यारे सुध साका हारी क्यावाई दे, क्वानी द्रस्टी है? भगवानी वस्तु गई, अवे जेटली लिगल वस्तु हो रही, एपाण केवाम आयू से क्यारे पाण कुपात्र ना हाथ नी खावी नहीं, बले वस्तु लिगल होए, गाडेलू पाणी वापरी होए, गाडेलू घी वापरी होए, बद्दु होए, ओफिस्यल, बदु ओफिस्यल होए, इवा कुपात्र नू क्यारे पन नखावाए, बले सुध साकारी होए, बगवानी दरस्ती ये पन वेलीड होए, पन कुपात्र होए ने, एक मात्मा जी अता भई, एक गाम्मा गया, रात पड़ी गई थी, एक ना घेर उतारो करयो, भई के उतरो मात्मा जी, संतों मा अतारो आपे हो, दीवाडी ना दीवस हो हता, कारतक महिनो सरु धाई गएलो, एले थोड़ी थोड़ी ठंडी पड़ती हती, पेला भईये मात्मा जी ने उड़वा माटे धाबड़ो आपे होए, धाबड़ो आपे हो मात्मा जी हुई गया, याला जम्या, कथा वारता एक डोड़ वागे हो, एले मात्मा जी ने विचार आयो, कहला अवे माक्षर महिनो, पोस महिनो, माह महिनो आउसे, ठंडी पड़ से, औने मारी पासे उड़वा नू कई साधन न थे, तो एक काम करू, आ यजमाने मने जे उड़वा माटे धाबड़ो आपे होसे, ये धाब चार आयो, अने कथा में कहता था, कोई ये चोरी न करवी, चोरी नहीं करवानो, उपदेशापनार मात्मा जी चोरी करवा माटे तत पर धाईया, उठायो धाबड़ो पई, पोते उठ्या, धाबड़ो उठायो, अने दोड़या, कान के पाछड केलो पची तपास करवा मात्मा जी आ रस्ते गया चे, 10-15 किलोमीटर दोड़या पची मात्मा जी ने सारा विचार हो आया, कल्या में शु कर्यू, हुआ खा गाम ने उपदेशापू छो, लोको मारी वातो स्रद्दादी सांबडे चे, आहु शु करी रहो छो, पांत-10 किलोमीटर दोडेला कल्लाक करनी अंदर, त्रण हाडा त्रण थेया, एना पेला यजमान ना गेर आई, और मात्मा जी जुए वजी कोई उठियू, नदी वड़ी पाचा, हुई गया, पई 4-5 पांत वागे जगालेया, तारे जा गया, अपनें थाया के मात्मा जी ने चोरी करवानो विचार केम आयो, तो यानो जवाव आप्पा मायो, मात्मा जी जेना गेर उत्रिया यानो धंदो चोरी करवानो हतो बे, चोरनु घर अतो, चोरनु अना थादू, यह ले चोरी करवानो विचार आयो, तेरे आपने में थाए ब्यक लाग पसी कियां विचारो मा परियुर्त नायू तेनू पन कारण लखेलो छे कियां फटलू 55 tomm बरोबर दड़या और ये माझे पर्शेवो निक्लियो ए पर्शेवा द्वारे पला चोर्ना अनाजना जे संस्कार हता ये पन निक्ली गया ये पाछा सारा विचारो आया सारा विचारो ये पाछा गिर आया जेनू अनाज घावामा आवे एना जेवा संस्कारों आपणामा आवता होए छेवे भगवान नी आगना लोगता होए दारू, माटी, चोरी, अवेरी आ चार वरत्मान मजे क्लियर न होए एना घरनू क्यारे आपणादी खवाए नहीं नहीं तो ए संस्कार आपणामा आवे गणारी बगतों केला आखी जिनगी हाथ पेड़ी थी अमारा कोई बीड़ी पीदी नथी आला, अमारा छोक्रा उभ शीकरेट मुझा टेहीं, तो तक्याति तो शीकरेट फ्वक आपणादी गणादी नहीं आधू की अंटै चैता क्वेश्च शेATE तुचिल अदिया और बिश्मपिताrá या तुचिया अनियुक्त कि आले रचुज सेच चिया बताए सेच को गता युयया आधू कि अबतागर बिश्मपिता अम मा भारत नियुद थयू बान्ष या उपर सुताहता पूरु धया पछे। रोज पांडवो खबर काडवा जाए। द्रवपदी पन साथे जाए। रोज गिन्यान आपे। जे गिन्यान आपे उचे ने बहु अद्बुच छे। मा भारत नुँ आखु पुस्तक छे ने। विजकी सापर्वीने यानु जाखो तृज बहु अद्रीजफrical द्रीज अभागनु पुस्तक छे विज भ्थिती ताarे आम करवानू तां आम नहीं करवानू राज्य आम चलावानू राज्य ना धर्मने आथ्ध्वाने बद्धू ये। त्रिजा भागनु महाँ भारत इतला भागमा छे वह अनुशासन परवा अने शांती परवजने क्यावा महावे छे छ भागमा दी भे भागेना माटे छे आगा एक दिवसे भिश्मपिता महा श्त्रियों ना धर्म विशे वाद करवा माड़या आदर स्त्री के वी हो एक सारी आने संस्कार इस्त्री के वी हो वादो करवा माड़या त्यारे द्रवपदी खड़खडाट अस्वाल आगया भिश्मपिता के छे भेटा द्रवपदी तु क्या मसे छे के त्रवपदी के सस्राजी दादाजी अमारों स्त्रियों नो ठेकानु ना होई के जे लाब च्व ग शुक्र आए यहम अमारू बेनों नू हस्वानू रोवानू रिषावानू चो अगड़ियू ना होई कैयों चो अगड़ियू क्यारे आवे क्यारे अस्वा माड़िये क्यारे रोवा माड़िये क्यारे रिहाई जीये और क्यारे हमजी जीये कोई चो अगड़ियू ना होई चिहें पंड तु가요 कुई कौन श्τηू नथी के के तुएक सती-शाध्वी छे के सासी सती चे के बहुव महान वक्षानील स्त्री चे ऐक। तारू अस्कुम क्यारेपाण कारण वगर न हुए तारू रडबू तारू रिशावू दरिकनी पाचल बहु मोटू लीगल रिजन हुए के तु क्यम असी के हूँ बोलतो तोने तु असी क्यम तारे द्रवपधि के अ विवेक माप करजो और तम्हें वात काडि यपार हूरी पू registers पढ़ेंड के तम्हें आ बदू ग्ण्यान छेल्ला महिना दि बधाने आपी रहा आजें तम्हें मारो वारो काडी रहा छो आ बदू ग्ण्यान तमें क्या रे बनियाया के, तमें नानपण में गुरुकुल में बनियाता है, क्या सरकारे पला प्रवड सिक्षन ना वर्गो खोलेयाचे, एमा जईन तमें शिखियाया, आटनों जवाबापो के, कही अवस्थामा तमने आ ग्ण्यान तईू, के बेटा ह पुषाशन मारू वस्त्राहरण करतो हतो, त्यारे ए समया तमारू ग्ण्यान क्या गयू हतो, अने भिश्पपितामा खुब राजी धया, बेटा द्रहोपदी, खुब सुन्दर प्रस्टन पूछो के, ग्ण्यान तो ए समय पन हतो, पन ए समय हूं रहतो हतो, कवरव ने त् आ द्धद दुरियो धन्नों अनाज मारे रोज खावान थतु, और इना कारणे करिये, और आ मारू ग्ण्यान छेंने, ये ऐ दुष्ट दुरियो धन्ना प्रभावमा आवी गएलो, और आ मारू ग्ण्यान दबाई गएलो, जहीम ठाकोर्जी हौए, भगवान हौए, शिय भगवान तो छे जंदर पन दर्शन बंध यम दरेक व्यक्ति मां साची सम्जन पड़ेलिज होएचे साचू शू खोटू शू बदा हमत्ता होएचे नती हमत्ता खुद पाप करनारा पन हमत्ता होएचे कमें खोटू करी रहाची पन ज्या सुदी दूस्ट व्यक्ति नू अन होए तो पन बोली न सके केम जेनू खाय येनू गाये कहीं खोद वाड़ा तो ओमादी बेपांच जनाज होए बाकी मुटा भगना केवा होए जेनू खाय येनू गाये बेटा द्रवपदी आ दूस्ट दूरिय दन्नू अनाज मारा शरीरमा रक्त सरूपे लोई सरूपे व कारे हूँ बोली शक्यो नई तो हवे क्यम बोलवा माड़या अरे बेटा जोती न थी के आर्जुने केटला बाण मार्या चे के अने हराम खोड़नू बदू जे अना जतू अने एमा थी जे बनेलू लोई अतू ये बद्धू लोई हवे निकडी गयो चे अने मारू ज्ञा जागरत थे उचे भिश्मपिता महे आजीवन ब्रह्मचरिय पाड़ी हो महान पुरू शता तेम शता पाण येमना उपर अनाधनी असर थाई तो आपड़े ने अमेने तमे की स्खेत की मुले अटलू विचारी लेवानू बे ख्यालायो बे संतो एक वखते परोक्षना विद्वानों जोड़े शास्त्रार्त करता हाता खुद नित्यानन स्वामी जेने भरी सभाम येम किदू महराज आखा ब्रह्मान मा गमेते वो विद्वान आवे ने मने न जिती हके अने नित्यान स्वामी नू सत्मंडल एक जग्याय सास्त्रा थयो रोज अरवा माड़ियो बई बे दला तईन दला चार दला पांत दला अठवड आउदी रोज अर्या नित्यानन स्वामी खुद अरवा माड़िया बोलो महाराद ने पूछी, महाराद आम क्यम धाय चे? तारे स्वामेन गभवान के चे कि तेम अधा भीक्षा मागवा जाओ छो कि यह दी लाओ छो के? कि ससंगी न हो ए, कुसंगी हो एना गेर्थी भीक्षा लाई ने राधी ने जमिये चे बस महाराद के आनाद नो प्रभाव के अवे तमे काम करो, ससंगी हो एना गेर्थी भीक्षा मागी अने रसोई करी थाड जमाडी ने पच्छी तमे प्रसादी लो अने संतो ससंगी ना गेर्थी भीक्षा मागी ने लावया रसोई करी थाल करी भगवाने जमाली औने पछी प्रसादी लई ने चर्चा करवा गया औने संतो नो विजय थयो बोलो स्वामेन भगवान ना नंत पदवी ना संतो एमने पन आउँ देखाडियो कि जिया त्या जेनू तेनू खावा थे साधू उपर पाण एना संस्कारो उपर एना अईश्वर्य उपर औने आवळत उपर असर थती हुए चे बिजी किया वात रही है नंत पदवी ना संतो पन जिया प्रभाव मा आवी जेता हो है त्या अमारीन तमारी दो वातत नहीं करवा निन भई अनाजनो आटलो प्रभाव केवा मा आवेलो छे त्यार बशी आगण केछे खेलाई गून भई मासार डिलिट थाई गयो मास तुल्य कई-कई वस्तु हो रहस्यात प्रदिमिका टिकामा किदी ये बदी डिलिट थेगे पचिजे वध्यू ये पण कोई अयोग्या व्यक्ति ना हाथ नू आपणा दी खवाए ने अवे कोईम ना केदा हों कि बारनू खावानी क्यम ना पालो छो वटल मा खाई अब दू अमजी ले जो आगण केछे घर्नू बने त्या सुदी खावू येमा पण नियम हो छे घर्नू पण आडिट धर्णा आखवां बद्दू लिगल थे या पचिए पन ज्यारे रसोई करनार ना जेवा वानी वर्तन ने विचार होय एनी असर ये अनाज उपर पड़ती होय जे गणा पुछे के अमारा घर्मा कजिया मटताद न थी के अखो दालो कच-कचालूत पड़ी होय के पती-पतनी नेन सासु ववनेन बदा ने के देरानी जे ठानी ने बदा ने के एन जमती वखते अने राती वखते जेना गर्म जगडा थाए ने एना गर्म कोदालो जगडा मटवाना ने आटलो अमजीले जो अने जेना गर्म राती वखते अने जमती वखते जगडा न थाए तो बीजा टाइम मा पन जगडा थाए ने कांड सु थाए ली रस्वय करती होय में भ सानवुग। इती आरी आरे लालावती हो है, इतील आरे लालावती हो अन्यений दे अजय आले, में लालावती मेर्णी आए, आपजस्ब अपयामूदी प्रेण के लिस looking तीरस्कार्वती होी болती होई करता है, यह को सल् सीबादات रुब इतील, कोई दालो स्नेवभाव परिवारना सभ्योम जाकतो नती य। येनुँ कारण से के रसोई बनावतीवखते रसोई बनावनार ना मनमा वांईमा अन्य वरतनमा नक्रो तिरसकार अन्य करी नफरतनी भावना बरेलीचे। अने ये बदी तिरस कारने नफरतनी भावना ये जे खाय, ये दरीक नीं अंदर आवे, परिवार ना सब्गयमा परस पर नफरत है जाय, एक ने अनि जोडे ना बने, अनि जोडे ना बने काण सो चे, ये ये नुवा कारण चे लिए, रसोई करती ही अगहते रसोई करनार ना वाणी वर्तन विचार जितला सारा होए एटलु ए अनाज संस्कारी बने अने संस्कारी अनाज खवरावा मावे तेरे परिवार ना सब्व्यों मा पाण स्ने भाव जागे आटलु एद राख पानू जगळों करो अधो छुटी पन जोई लेवानू लेवा जान्त धालतूं होई तो संस्क्राइअ एगे पसी अपने के वह संथी जागडिए हुग जुटी लेवानू ऑल्रख ऒंच वे जागण झृटीी तो झुटी 2 जंतीव नहीं जागण अज्टी एगण वशरवश्यं नNew Deti ये ठिल किर ने जागण हड़वानूु रात्ती वखते नहीं जगडवानू, तारुद खाली नाम दितों, तो बदा आईगी आम दिले वानू, नजर माई उतले तारु नाम आईगी जाए, शू, वरोवन राजू, जमती वखते और रात्ती वखते जेना गर्मा कलेशना था है, तो एनू गर साक्षाज भगवान न वास करवा योग्यत हाए छे, आपड़ा सच्छास्रों नू वचन छे गर्मा भगवान ने राखवा छे ने पर, गर्मा भगवान ने राखवा हुआ है, तो जमती वखते और रंधातू हुआ है, इतला पूर्तो माइंड कंट्रोल राखवानू, बाकी ना टाइम तमा जे अलाकभित पूतान नी देखा हां रवदो मरव दोुहा कंट्रोल रशोई भगवान नी स्मृतिपुर्वक करवग डिखे त highly रशोई है भगवान ने धराविणे जमवि अ ज्यों नियम चिए स्मुती पुरक रसोई करी हुए पन थाड़ना दराया हुए तो ए पन वेलिड ना क्या हुए कानके भगवान नी आगड जारे ए अनाज मुकवाम आवे छे थाड़ दराया थाड़नी अंदर त्यारे जे आपने पांत मिनिट दस मिनिट पंदर मिनिट वीस मिनिट तमे जे तमारी स्रद्दा भगवान नी द्रस्टी आगड विचारो पंदर वीस मिनिट सुधी ए अनाज पढ़ियुरे, भगवानी द्रस्टी समख 20 मिनिट उदी, आपड़े 20 मिनिट भगवानी आगड़ बेह अत्ता नथी, कानके आपड़े इतला पवित्र थाउपन नथी, अनाद पढ़ियुरे चे बई, भगवानी द्रस्टी पंदर 20 मिनिट उदी अड़ धोक लाग उदी पड़े, अनाज एटलू जवर्जस्ट पवित्र थाए, कि जे कहीं होए ने, बदी क्षती तुरती दूर थी जाए, भगवान ने धरावी ने जमगो, प्यलुशु आयो, स्मृती पुर्वग रसोई करवी, त्यार पशी भगवान ने धरावी ने जमगो, त्यार पशी स् भगवान ने स्मृती है, कदाज जमवानी क्रिया वखते आखो आपने स्मृती नारे, तो जैरे जमवानू शरू करिये, त्यारे पांच वखते महराच जमो, स्वामी नाराइन, स्वामी आटलू बोलीन तो थाएक ना थाए, भई, स्मृती पुर्वग जमगो, अने चवत सब्सक्राइद दूहीं सब्सक्राइद शरेकर सफडिल दों pressing 20 में कि लानों निसरा दोछैंट फिल हो दोगर अंधा सब्सक्राइद दी नियम तोमकरी सब्सक्राइद तोण अचार वस्ति उगे। स्मृति पुर्वग रांधवू, भगवान ने धरावू, स्मृति पुर्वग जम्वू, परिवार ना बदा सब्योय साथे ब्यसीने जम्वू. जारे पानिपत्नी लडाई थे अमजसा अबदाली और मराठा सामरज्यनी बच्चे, सदासीवराव, विश्वासराव, जानकोजी, सिंधिया, बदा मुटा-मुटा त्रीस सिनापती होता, मराठा से इन्यनी दर, इंडिया ना टोप त्रीस कमांडरो मराठा से इन्यम होता, अने पहली बाजू गणोद एक अमजसा अबदाली और एक बर्खुरदार खान ने बिजा बेचा रेना सेनापती होता, आप जो त्रीस सेनापती हो, जबर्जस सैन्य तू मराठा होनू, बदा है अमजसा अबदाली ने सला आपी, बादश्या अपने अफगानिस्तान बाबा पिये तमने, मने विचारोन टाइम आपो, सेनापती हो बदा है तंबू मजएन होई गया, सवारे उठीन बदा आया है, सु करीशो बादशा, अरे सु करवानो के, आक्रमन करो के, अने अपने जानिये चिये के पाणी पतना बेदान मा, मराठाओ नी शक्ति और गण जानकोजी सिंधिया आते, बदा है संसेर खान ने बदा मुटा मुटा दा इबराहिम गार्दी तो पड़ो तो ये, बद्धान मृत्यू थाई, साब थे या, सवा लाख मराठाओ, एक दिवस्मा कपई या बए, एक दिवस्मा सवा लाख मराठाओ ने कपई नाखिया, अम पर लिदो, त्यारे अमस्था अबदाली जवाब आपे हो, कि रात्रे में आपना मानसो ने मराठाओनी छामणी म मोक लेला, जमे छे कई रिते, तो कि राजा नू जम्वानू जुदू, सेनापती नू जम्वानू जुदू, कौमंद्र सोई नहीं, खावानू जुदू, जम्वानी आइटम हो जुदू, सेनिकोनू खावानू जुदू, मजूरियानू खावानू जुदू, पांच जणा तियां खाए, बे जणा आई खाए, चार जणा आई खाए, राजायना तंभूमा खाए पाचो, मैं विचार करेओ के भेगा बेसी ने खाई हकता न थी, कि भेगा बेसी ने लड़शे शुके, आपने ओडर करेओ, आपने बदात भेगा खाना राके बदाए, ओडर करेओ, आपने जिती गया है, इंदू मुसल्मान ने लड़ाईमा, मुसल्मानो सामाने रिते जित्या चे, अत्यार स्वधी ने लड़ाईयो मा, अनि इंदू आ परिवार ना सब्योय साथे बेशीने खावु आपन केवाम आयलू छे चार नियम धाई आवई बरोबर आ चार वस्तु जेना जीवन में आवी एने क्यारे पन मुश्केली आवती नथे अवे आ बदी वस्तु ओ माथी पाण सरीर नी सुखाकारी पण महत्वनी छे भगवानी प्रसादी चे मानीने कोई डायबीटिस वालो होए ए मौन्थाण ना दव पंदर चो अला खाई जा शुधाई बई शाच्छो डायबीटिस तही जाए पेटमा अलसर्थिव होए अने पची अथाणाना पंदर वी मरचा खाई जाए शुधाई खवाई बई न खवाई एना माटे पन विवेक आयर्वेद नो जेने सास्तर रचियो मातमा सुस्रूत अने चरक आ मुख्या अपड़ा बे विद्वानों सौथी प्याला दन्वन तरी अने ना पची बारतिय संस्कुरूती ना मुट्टा बे डोक्टरों सुस्रूत अने चरक यहां बनने मातमाओना जीवन नो प्रसंग चे कोई के चरक नो चे न कोई के सुस्रूत नो चे जनो चे तेनों पन बनिये हूँ के मातमा सुस्रूत एक वखते कोई वनस्पतिनू संसोधन करवा माटे जंगल मा गया बे कानके वईदनू कामशू वनस्पतियो जोवानी पछी चेक करवानी यहनो स्वात के होचे गुण के होचे आ के होचे ते वनस्पति सोत्ता सोत्ता एक जाड नीचे उबाराया अने जंगल नू एक पंखी बोल्यू क्रुक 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 त्रणवखत बोल्यू होँ अने मातमा सुस्रूत सांति दी जाड नीचे उबाराया अने कोई छोड़ू गयो से जमीन उपर एने जुई रहाता अने पंखी क्रुक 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 त्रणवखत एनी स्टाइल मा बोल्यू वस्तु सिख्वी होई ने तो एना माटे आखु जगत उनिवर्सिटी छे एव नदी पुस्तकों मादी कि अमुक व्यक्ति जोड़े दी बनी शकाए माहत्मा आता विद्वान आता अविर्विदाचारी आता क्रुक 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 यहने थेव क्या पंखी जालो मने के क्यावाम आगे छे के यहने विचार करयो पंखी शू बोल्यू क्रुक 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 संस्कृत ना विद्वान अता है येलेन शब्द बनायो कुरुक कुरुक उपर थी कुरुक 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 पंखिय बोलेन बे कुरुक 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 सब्द बनाइ दिद दो आखो संस्कृत मा बै एने बारत ठाये operates को रुक та हा कहा, अरुक कहा, अरुक कहा, अरुक को रुक क्रुक, क्रुक यहमा दो आको शब्द कहा, अरुक कोण निरोगी रेचे एक बंखी यूल औरत वीश्यूतातु सुथिभाझ भाक्राइप जीवन मा तंदू रस्तर यवू हुआ तो अगवनो तो नहीं खावानू गर्मा बन्तू हुआ एमा थी पाण सवथी प्यालू शुकी दुएने मित भूक मा अपनू खावू भै घणान्चू हुआ आपने कहिए ने कहिए आ वस्तू तमे खाओ एले शरी ने बवफाई दो थ आपने कहिए अगर्मा थी लावे अला नाखवा यारी ते गनांटे भी वह अला क्या गाईनू घखावा दी बहु फाइदो था है महिनां दो किलो घजाए पी जाए भोलो सु थाय भी फाइदो थाय नहीं थाये मित भूक मा अपनू खावू कोन निरोगीरे चे मित भूक म आपनू खावू त्यार पची हित भूक सरीर ने हित करनारू होए अने गणा बिजो अर्थ करेचे रुतू भूक सिजननू सारे खावू सियाडामा आइसक्रीम ना खवाए उनाणाम खवाए पोताने फाइदो थातो है ने ए रिते खवाए कि मित भूक रुत भूक सिजननू सारे खावू उनाणामा खवा तु आया उनाणाम खवाए उनाणाम खवा नुए चो शरीर ने हित कर नारू, मानव मात्र नियंदर स्त्री होय के पूरुष होय, यह नियंदर त्रण वस्तु रह लिए, वात, पीत अने कफ, वायू एटले गेस, वात, वायू गेस, पीत एटले एसिडिटी, अने कफ एटले सर्दी, कफ, बरोबर, दरेक व्यक्ति ने एक तकलिप मुख्य होय, 84 लाग जात, आज 600 करोड नी वस्ती जे ने, यहां आमाधी कोई बाकात न दी, हाँ, जवानी मां कोईने खबर न पड़े, पन डड़ती उमर धाय ने, त्यारे ख्याल आई जाय, एक तकलिप मुख्य होय, कोईने गेसनी तकलिप मुख्य होय, कोईने कोईने कफनी तकलिप मुख्य होय, कोईने एसीडिटी मुख्य होय, बीजी तकलिप मीडियम होय, बहु करवा मावे तो थाय, आने त्रीजी तकलिप बिलकुल ना पए, जो जो तमे, कोईने गेस बहु था तो होय, तो कफ कोक दाड़ो था तो होय, एवान कोदाड़ो एसी CDT ना थाये ने एक तकलिप मुख्य होय, बीजी तकलिप मध्यम होय, और त्रीजी तकलिप बिल्कुल ना उए, तमें तमारी स्थिति नो विचार करी और तमें विचार्शन तरत खवर पड़ी जाचे, बने मुख्य तकलिप कई छे, मध्यम तकलिप कई छे, और एक चेंसल आछें मतो तकलिप कई छे खे अधि वर उबर जित्ड़ेत साथे, बसका वाध पी तने कफ, पुतानी प्रकृती जानी अन्हें पुतानी गेस बाव थतो उखंग फावारी वस्त्तु नहीं खावानी, कफ उखंग. कफ बाव थतो उखंग फावानी क्रुक, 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 मित भुक, रुतु भुक, हित भुक, पुताना शरी नी तासीर मुझब खावू, सीजन अनुसारे खावू, अने मापनू खावानू, आओ व्यक्ति जे खाए ने, एक क्यारे पांड जीवनमा बीमार पड़तो, नती जा, सो वरस जीवानी वाद छे ने, ये बदी आलोको माटे छे, बदू दे दे करेना माटे नती आपदू ये, खालायो बई, मापनू खावू बई, आपने जो कच्मा येवा बदा सस्संगी ह हुznा, पंचाणू वर्से मंगडार्थीमा आवे, पुझाकरी मंगडार्थी में पंचाणू वर्से आईिजया, 8 वर्से मंदीरं मा आवे, जैं SPEAKER Rianna partner, ने पुछो दादा, हाँ जे शु खावर छो, किचलीन छाष, सामण्या नियम छे, तंदू रस्तर यावू होman, आत्रे साव हलकू बोजन खावानू। आपना भुजमा एक अरीबक्त हता, प्यला केरा मता, तेजा बगत नामत हुयानू। आपने प्यला दिये से वाते रतना बे गंटी वाडा, एना दादा रतना कर्सं कर्सं तेजा, एकसो नचा वर्षे दाम मग्या। एकसो चा वर्षे, हालता चालता हूं, बत्रीषे बत्रीष दां तेना सलामत अता, एकसो ने चा वर्षे। खावानू शू खबर छे, हवारे घी, गोलने रोटलो खाए, हो वर्षनी उम्मरे, हेवी बोजन, सवारे। बत्रीषे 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 बत्र उन्दु नहीं करवानू स्वस्थ जीवन जीवा माटे सवारे एवी बोजन बपोरे मध्यम कदा सवारे एवी ना पड़े तो बपोरे एवी पन साजे कोई दियों से एवी नहीं खावानू अट्टु याद राग जो बे बद्दा प्रोब्लेम छे ने अब दे अमधी धता ह हावाई छे हित भूग मित भूग रुतु भूग आ बदी आजे आपने थाई आहार शुद्धिनी वाद ख्यालाई गयो ने बे मासार डिलिट थाई गयो पछी मास तुल्ये किटली वस्तु अचे डिलिट थाई गयी पछी शाका हरोय पन कुपात्र ना अथनो ना खाओ ग गर्म बने त्या सुदी खाओ गर्म पण काई रिते खाओ एनी बदी आ चार अखी प्रोसीजर आई अने बदू बन्या पछी पन रुद्भूग, इद्भूग, मिद्भूग, सवार, बपोर, साजे, सुखाओ ये पन थाई उबए लंडन मा एक प्रसंग बने उबए अव करतो हातो होतो है 156 वरस नी उमरे खेतरम काम करवा जाए अखोडाओ मजुरी करे हो प्याना चोकरा ना चोकरा ना चोकरा बदा नी आरो आर काम कर्वानो claims 152 वरस नी उमरे खावानुसु साव सादु। राजान खबर पड़ी के मारा राज्य नियंदर 156 वरस नो आओ जबर जस्त मानस। खेतीनु काम करेचे राजान थे चालो सन्मान करियेनु। कागल लख्योग भई या भईने मालुक थाए तमारू सन्मान करवानी इच्छा जे तमारा मेलम पदा रो। टेना खोक्रा तो बदा मरी गेला । कांकि 156 वरस नो मानस अब नियू दर जयडा थां। लगन व्लाथा यत लगाा था जाए., वात बनन जाए. जाम थां। तेना खोक्रा ना है खोक्रा ए. उना है खोक्राव। अठावी नोर्से डोस ने लए、 ने लंडन। बखिंगाम पेलेष्ट नियनों समार में अइतियास्न वार्ट लगायाली यो अगभगोड़ ना थे एक्सों ने चैपन वर्से बखिंगाम पेलेष्ट्न इंधरे सन्न चिलरे सप्राव प्रवचस्न ने रशी कर आप राज्यादृ नष्टते नागरि को वसे चे अपनाटी बदी 欲गए्ज़ ने इन उक्ट्प्राव पर लेता है ज्च्राव प्रवचन ने र ने ठीने कि आपे पछी बोजन समारम करवा मायो और बोजन समारम मार डोसा ने सारी सारी वस्तु ओ खवराव मायो खाओ दादा जे तो मन मुकिन खाओ दादाय खादूदो खरू जेर गया न तारे मृत्ति उ पामें 156 वरस नू दोसो घयर जता जता रस्ता में मृत्ति उ पामें राजयण खबर आप आमने राजा जी तमेजी नो सन्मान करूं ने आज अबे मृतिना सुखे शुख्या थाईया च्याम आजए राजयण फीड़ पोस्टमोटम दो करो, पोस्टमोटम डोक्टरे कर्यू, पेट चिर्यू, जे पिलू यही यही खादू तुने, बद दू पेट में यही पड़ितू, डोक्टरे किदू, कि रोज यह खिचडीन चास खाता था, एना बटल्याजे तम्हे पाउ बाजी ने, इडली ने, ढौसा यही वस्तू खावा थी, एक रात्मा उख लियो, कदा चेने खादू ना होत, तो 1635 सुधी पवचत, यही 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 शारेरिक स्टेमीना हती, हिद्भूग, मिद्भूग, और रुद्भूग, प्रसादी छे, खना के मंदीर में खावा में शुआ, तो मंदीर ने, खावा भगवाने दो वच्चे राहो, यही जो कोई माथा कुटना करें, यहां भगवाने वच्चे राहो आखवा पड़े, जिटलो जीवन आपडू आहार सुद्धी ना नियमनु आपने पालन करिये, आखु आयरोएशेना माटेशे, और आपने तो ससंग मलें, यही बगवान साधनम, शरीर छे एज खरे-खर प्रथम धर्मनु साधन क्यवाम आवेलू छे, अवे मानी लोके ढीचन जता रहा, तो मंदीर मां कही रिते हवाए, कि बिजी कोई सारीरी तकलिप आई, तो भगवान बजी सकाए, शरीर ने साचवानू, शेना माटे आशक्तिने कारणे न पन भगवान दरम नियम थाई सके, कथा मा आपने आर्ती मा, कथा मा आपने नियमेत आवी सक्किये, सांधी दी भगवान बजी सक्किये, एटली सरी संपत्ति होय, तो सरी नू पन काम धाय, और मोक्ष नू पन काम थाय, यले भगवाने जे शिक्षापत्री मा आपने विव ये विवेक ने आपने जेम बने तेटलो वदारे जीवन में उतारे, शरी ने स्वस्थ राखे और भगवान नी भक्ती वदूने वदू करिये, ये जब ब्यर्थना बुलोक्षर दामन अधिपति, स्वामी नरण बापा नी जे, गंश्याम माहराज नी जे, हरी कृष्ण माह महाराज नी जे, सह जानन स्वामी माहराज नी जे, बापा श्रिमी जे, स्थ गुरु श्रिमी जे, स्वामी नरण गाधिना आध्याचारी प्रवर, धार्म दुरंदार सनातंदर शम्राम, परम कल्यान कारी जीवन